सावनेर रोड स्थित कुणाल ढाबे पर कुछ युवकों को 31 दिसंबर की रात को खाना न मिलने की वजह से उनमें विवाद हुआ और विवाद इतना बढ़ा कि फिर उसने हिंसक रूप धारण कर लिया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार फिरियादी वैभव सुरेश घोर से अपने दो दोस्त प्रवीण सेवके और मोन्टू तलवे के साथ खाना खा रहे थे। तभी आरोपी घनश्याम डहाके, उमेश खड़से व नितेश खड़से भी कुणाल ढाबा पहुँचे और ढाबा मालिक से कुछ खाना पार्सल की मांग की। ढाबा मालिक ने खाना खत्म होने और ढाबा बंद करने की बात कह खाना देने में असमर्थता दर्शाते ही आरोपी भड़क गए और वहाँ खाना खा रहे फिरियादी और कुछ लोगों की ओर हाथ करते हुए इन लोगों को कैसे खाना दिया कहते हुए झगड़े पर उतारू हुए। तो वही खाना खा रहे प्रवीण सेवके ने भी उन्हें समझाने की कोशिश की, किंतु आरोपी ने उसे भी धमकाते हुए बाहर मिल देख लेंगे, दम भर वहाँ से चले गए। थोड़ी ही देर में खाना खाकर अपने घर की ओर वापस जा रहे प्रवीण सेवके मोन्टू तवले की ताक सफेद रंग स्कॉर्पियो में मानकर पेट्रोल पंप के पास उनका इंतजार कर रहे आरोपियों ने उन्हें घेर कर अचानक चाकू से हमला कर उन्हें घायल कर दिया, जिसमें प्रवीण सेवके के पीठ, पेट और हाथों पर वार किए, जिससे उनका पेट फटने से अड़तियां बाहर निकल गई। तो मोन्टू तवले के जांग और पिछवाड़े पर वार कर फरार हो गए। सौभाग्य से फिरियादी वैभव घोल से दूसरे मोटरसाइकिल पर होने से जख्मी होने से बचे और अपने मित्रों को और सावनेर पुलिस को घटना की जानकारी देकर घायलों को तुरंत प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सावनेर लाया गया। घायलों के जख्म गहरे और जानलेवा होने से उन्हें nagpur रवाना किया गया। उक्त घटना की सूचना प्राप्त होते ही थानेदार अशोक कोहली और टीम आरोपियों की तलाश में जुट गए और देर रात आरोपी घनश्याम ढाके, उमेश खड़से और नितेश खड़से तीनों सावनेर निवासी को कई धाराओं के तहत गिरफ्तार किया। थानेदार अशोक कोहली के मार्गदर्शन में एपीआई सतीश पाटिल घटना की जांच कर रहे हैं। नए वर्ष के पहले किरण के साथ ही रात को घटित घटना से एक और अनेक चर्चाओं का बाजार गर्म रहा, तो वहीं दूसरी ओर जाते जाते भी 2020 शहर को रक्तरंजित कर दाग लगा गया।